हेलो मेरे प्यारे विद्यार्थियों, कैसे हैं आप लोग? होप आप सब एकदम ठीक होंगे। मैं आपका स्वागत करता हूं ca wallah के प्यारे से चैनल पर। और आज बच्चों हम लेक्चर नंबर टू लेके आए हैं अपनी 10 मिनट capsule में businesslaws का, जिसमें बहुत ही प्यारा और लवली केस लॉ मैं डिस्कस करने वाला हूं। One of the favourite of the my students, Carlill versus Carbolic Smoke Ball Company. बहुत ही प्यारा केस लॉ होने वाला है। 1892 का केस लॉ है, कितना पुराना है। बट आज जो हम डिस्कस करेंगे बहुत ही धीमे धीमे चलेंगे इसमें, और मैं आपको सारे पॉइंट्स इसमें कवर करा दूंगा जो भी रेलेवेंट है। ओके सर, देखो क्या हुआ, एक कंपनी थी जिसका नाम है carbolic smoke ball company limited. ये कंपनी एक मेडिसिन बनाती थी जिसका नाम था स्मोक बॉल। क्या बनाती थी? स्मोक बॉल नाम की मेडिसिन। वो मेडिसिन कैसी थी कि उस मेडिसिन में एक पाइप लगा हुआ था और आप उस मेडिसिन को अपनी नोज में एंटर करके वेपर्स को इनहेल कर सकते थे। और जो भी उस मेडिसिन को यूज करता है, कंपनी का यह दावा था कि जो भी उस मेडिसिन को यूज करेगा उसको इन्फ्लुएंजा बीमारी नहीं होगी उस समय। ठीक है, उस समय कंपनी ने एक बहुत बड़ा एडवर्टाइजमेंट निकाला जिसमें न्यूज़पेपर में यह लिखा कि जो भी पर्सन हमारी स्मोक बॉल को यूज करेगा उसको फ्लू बीमारी, इन्फ्लुएंजा बीमारी नहीं होगी, और अगर यूज करने के बाद आपको इन्फ्लुएंजा बीमारी होती है तो हम आपको 100 यूरोस का रिवॉर्ड देंगे। और 100 यूरोस का रिवॉर्ड 1892 बहुत पुराना केस लॉ है, उस टाइम पे ये एक बहुत ही ज्यादा बड़ा अमाउंट हुआ करता था, बहुत ही ज्यादा अमाउंट हुआ करता था। एंड ऐसा ही हुआ, कई सारे लोगों ने, हजारों लोगों ने इनकी एडवर्टाइजमेंट पढ़ के इनकी स्मोक बॉल खरीदी। हजारों लोगों ने, पता है क्यों खरीदी? क्योंकि जब ये एडवर्टाइजमेंट आया था ना, तब उस कंट्री में पेंडेमिक चल रहा था, इन्फ्लुएंजा पेंडेमिक, जिसकी वजह से अराउंड वन मिलियन लोगों की डेथ हो गई थी उस टाइम पे। तो इसीलिए लोग डरे हुए थे, घबराए हुए थे, और ये एडवर्टाइजमेंट देख के बहुत सारे लोगों ने स्मोक बॉल्स को परचेस किया। उसमें से एक कस्टमर का नाम है carlill. तो carlill की स्टोरी सुनाते हैं। carlill जी ने क्या करा, न्यूज़पेपर, ये हमारी carlill जी है, मिसेस carlill जी, इन्होंने जब वो न्यूज़पेपर में इश्तिहार देखा कि भैया अगर आप स्मोक बॉल यूज करेंगे तो आपको इन्फ्लुएंजा नहीं होगा, है ना, और वो भी एज पर दी डायरेक्शंस जो दी हुई हैं उसके हिसाब से, तो मैडम ने खरीद ली भैया दुकान पे जाके क्या, स्मोक बॉल, और उसको इस्तेमाल करती रही। कुछ महीनों तक इस्तेमाल करा इन्होंने, लेकिन कुछ महीनों बाद इस्तेमाल करने के बाद इन्हें इन्फ्लुएंजा हो गया। अब carlill जी तो बीमार पड़ गई। इन्फ्लुएंजा से जब ये ठीक हुई तो ये कंपनी के पास गई, कह रही है Carlill smoke ball company, Carlill smoke ball company, मैंने तुम्हारे एडवर्टाइजमेंट के हिसाब से स्मोक बॉल खरीदी, उसे लगाया और तुमने कहा था कि इन्फ्लुएंजा नहीं होगा और अगर हुआ तो हम हंड्रेड यूरोस देंगे, तो मेरे हंड्रेड यूरोस दे दीजिए, मेरे हंड्रेड यूरोस दे दीजिए। तो कंपनी ने पता क्या कहा? कंपनी ने कहा कि हम और तुम्हारे में कोई कॉन्ट्रैक्ट ही नहीं हुआ, हमने आपको ऑफर दिया ही नहीं, आपने हमें एक्सेप्टेंस दी ही नहीं, तो कॉन्ट्रैक्ट हुआ ही नहीं। तो जब कॉन्ट्रैक्ट हुआ ही नहीं तो हम आपको हंड्रेड यूरोस थोड़ी देंगे। एडवर्टाइजमेंट तो इनविटेशन टू ऑफर होता है, ऑफर नहीं होता है, ऐसा उन्होंने कहा। तो अब ये carlill जी जब सुनी तो बेचारी बड़ी दुखी हो गई। इन्होंने कहा अब क्या करा, इन्होंने लीगल रास्ता अपनाया और इन्होंने केस कर दिया carlill जी ने किसके ऊपर, carbolic स्मोक बॉल कंपनी के ऊपर। और इस केस में जजेस ने इवेल्युएट किया। जजेस ने इवेल्युएट करने के बाद क्या किया भैया, रूलिंग दी। उन्होंने कहा हां हम कंपनी की बात तो मानते हैं कि एडवर्टाइजमेंट इनविटेशन टू ऑफर होती है। उन्होंने कहा हम मानते हैं कि नॉर्मली जो एडवर्टाइजमेंट होती है न्यूज़पेपर में वो इनविटेशन टू ऑफर होती है, लेकिन अगर advertisement in form of reward है, इन फॉर्म ऑफ रिवॉर्ड है, तो हम इसको जनरल ऑफर को कहेंगे। इसको हम क्या कहेंगे, जनरल ऑफर कहेंगे। जनरल ऑफर मतलब ऐसा ऑफर जो पब्लिक एट लार्ज को दिया जाता है। सेकंड पॉइंट पे उन्होंने कहा कि carlill जी ने एक्सेप्टेंस कहां दी हमें, अगर ऑफर था भी तो एक्सेप्टेंस कहां दी, तो, तो जजेस ने कहा, लॉर्ड्स ने कहा, वहां पे लॉर्ड्स कहा जाता है, तो उन्होंने क्या कहा, एक्सेप्टेंस कैसे मिली, जो भी पर्सन, जो भी पर्सन वो काम कर देगा जो आपने लिखा हुआ था एडवर्टाइजमेंट में। क्या लिखा हुआ था करना, स्मोक बॉल को यूज करना, स्मोक बॉल को यूज करना, भले ही आपको कम्युनिकेट करे या ना करे, जैसे ही उन्होंने स्मोक बॉल को यूज करा उन्होंने वैसे ही एक्सेप्टेंस दे दी आपके जनरल ऑफर को, और यहां पे आपके बीच में कॉन्ट्रैक्ट हो गया। यहां पे आपके बीच में क्या हो गया, कॉन्ट्रैक्ट हो गया। और इसीलिए अब अगर carlill जी इन्फ्लुएंजा से बीमार हो जाती हैं तो आपको एक बाइंडिंग ऑब्लिगेशन है, आपको उन्हें हंड्रेड यूरोस देने पड़ेंगे। और फाइनल रूलिंग यही आई कि Mrs Carlill is eligible for reward, for reward. और फाइनल ये रूलिंग में carlill जी को पैसा मिल गया। यहां तक तो आपको स्टोरी बहुत बच्चों को पता होगी, बट स्टोरी यहां खत्म नहीं होती है। आगे की स्टोरी तो गुरप्रीत सर अभी बताएंगे ना भाई, 10 मिनट capsule में कुछ तो एडिशनल बताएंगे। आगे पता क्या हुआ, कंपनी ने इस रूलिंग का भी फायदा उठा लिया। सर मतलब carbolic स्मोक बॉल कंपनी ने इस रूलिंग का भी फायदा उठा लिया। कैसे? उन्होंने कुछ दिनों बाद, इस रूलिंग के कुछ दिनों बाद ही एक और इश्तिहार डाला। क्या डाला? कह रहा है 100 यूरो से अब हमने रिवार्ड 200 यूरोस कर दिया। पता है किस बेसिस पे? ध्यान दीजिएगा क्या किया। कुछ ही कुछ ही उन्होंने लिखा एडवर्टाइजमेंट में, कह रहे हैं हजारों carbolic स्मोक बॉल बिकी हमारी, हजारों carbolic स्मोक बॉल बिकी जब हमने ये एडवर्टाइजमेंट दिया, लेकिन सिर्फ ऐसे हजारों में 3 ही लोग आए जिन्होंने पैसा मांगा। इसका मतलब इससे यह प्रूव होता है, इसका मतलब यह प्रूव होता है कि हमारी जो दवाई है, हमारी जो मेडिसिन है, वो सच में सच में इन्फ्लुएंजा के अगेंस्ट काम करती है। यानी अगर हमारे हजारों स्मोक बॉल बिकी और 3 ही लोग खरीदने आए, इसका मतलब है काम तो ये करती है। और इसीलिए क्योंकि हमारा कॉन्फिडेंस हमारी, अ, मेडिसिन पे बढ़ चुका है, हम अब नया ऑफर करते हैं 100 यूरोस की जगह 200 यूरोस, जो अब खरीदेगा और उसे क्या करेगा, इस्तेमाल करेगा। नए एडवर्टाइजमेंट की भी फोटो दिखाता हूं। The carbolic smoke ball company limited now offer 200 euros reward. क्या आप देख रहे हैं? वो हारे तो सही 100 यूरोस, लेकिन उन्होंने अपने business को और बढ़ाने के लिए एक और, और हां हो सकता है कि उसके बाद भी कुछ लोग आए होंगे, उन्होंने उन्हें पैसा दिया होगा, बट ऐसा ही है बच्चों। I hope आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा और आफ्टर मैथ भी पता चली गई होगी जो आपके आईसीआई के स्टडी मटेरियल में मिसिंग है। ठीक है, ओके सर, तो आज के लिए टाटा बाय बाय। अगर आपको कोई और टॉपिक पे वीडियो चाहिए 10 मिनट capsule, तो आप कमेंट सेक्शन में लिख के मुझे बता सकते हैं। जितने ज्यादा मेजोरिटी में जो टॉपिक कॉमन में होगा, I will try to cover it up for you guys. Thank you.